Hello and welcome to all. तो बेसिकली आज हम ट्वेल्थ क्लास का फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं और वो स्टार्ट करने से पहले कुछ चीज़ें हैं जो हमें पहले पढ़ी हुई हैं, जिनको एक बार मैं फटाफट रिकॉल करवा देता हूँ, ठीक है। तो हमें ये पता है कि सेट क्या होता है। लेट सपोज एक नॉन एम्प्टी सेट ए है और एक नॉन एम्प्टी सेट बी है, ठीक है। कोई भी दो नॉन एम्प्टी सेट है, एक को नाम ए दे दिया, एक को नाम बी दे दिया, ठीक है। जैसे सपोज करो मैंने एक सेट ले लिया वन टू थ्री फोर, ठीक है, और एक सेट मैंने बी ले लिया, let us suppose one two three five six four nine, कुछ भी ऐसे, ठीक है, मैंने ऐसे ले लिया, ठीक है। नाउ थिंक अबाउट दिस, इसके बारे में मैं क्या करने वाला हूँ, ठीक है। तो देखो मैं क्या करने वाला हूँ यहाँ पे। बेसिकली सपोज करो मैंने कार्टेशियन प्रोडक्ट बनाया ए क्रॉस बी, हमें बनाना आता है ए क्रॉस बी हम कैसे बनाते हैं। तो मैंने क्या बनाया, ए क्रॉस बी। इस ए क्रॉस बी क्या बनेगा, एक सेट बनेगा। फिर से कैसे डिफाइन करते हैं ए क्रॉस बी को, पहले इसको इसके साथ लिखेंगे, इसको इसके साथ लिखेंगे, मतलब अगर मैं इसको बनाने लगूं तो इसको इसके साथ लिखा वन कोमा वन, फिर इसको इसके साथ वन कोमा टू, ठीक है, फिर इसको सबके साथ, ऐसे वन को सबके साथ लिखूंगा, ऐसे टू को सबके साथ, थ्री को सबके साथ, फोर को सबके साथ, ठीक है। तो ए क्रॉस बी में टोटल एलिमेंट्स कितने आएंगे, जितने ए में है जितने बी में है उनको मल्टीप्लाई कर दो, मतलब यहाँ पे फोर है और यहाँ पर सेवन है, तो टोटल कितने आएंगे, seven into four twenty eight. तो ए क्रॉस बी में कितने एलिमेंट्स आएंगे, ट्वेंटी एट। और ये भी चीज़ हमें पता होती है जब ए क्रॉस बी को हम बनाते हैं तो आगे वाले जितने भी एलिमेंट्स होंगे, आगे आगे जो लिखे जाएंगे वो आगे वाले सेट से आते हैं, और पीछे वाले जो एलिमेंट्स होते हैं वो कहाँ से आते हैं, पीछे वाले सेट से, बी से। मतलब जैसे वन टू पीछे वाले हैं ना, ऐसे जितने भी पीछे वाले होंगे ट्वेंटी एट में वो सारे बी से आएंगे, और उन ट्वेंटी एट में जो आगे वाले होंगे वो ए से आएंगे। क्या बोलते हैं हम, ऑर्डर्ड पेयर, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये ऑर्डर्ड पेयर है, इसकी पोजीशन भी फिक्स है, इसकी फिक्स है, इसकी भी फिक्स है, इसकी भी फिक्स है। One comma two is not same as two comma one, ठीक है, ये हमें पता ही होता है। चलो तो हम क्या करने वाले हैं, कार्टेशियन प्रोडक्ट हमें पता है क्या होता है, तो हम क्या करेंगे, हमने एक रिलेशन डिफाइन करेंगे, कहाँ से कहाँ, ए से बी पे। तो एक डेफिनेशन हमने पढ़ी है कि अ रिलेशन आर, अगर रिलेशन को मैंने नाम दिया R, from a non empty set A, from a non empty set A to a non empty set B, to a non empty set B is a subset of, is a subset of A cross B. तो हम लोगों ने पहले पढ़ा हुआ है कि अगर कोई रिलेशन डिफाइन की जाती है, एक सेट ए है जो नॉन एम्प्टी है और दूसरा सेट बी है जो वो भी नॉन एम्प्टी है, तो जो रिलेशन होगी वो क्या होगी, सबसेट होगी ए क्रॉस बी का। मतलब अगर इसको मैं शॉर्ट फॉर्म में लिखूँ तो इसको ऐसे लिख सकते हैं, R is a subset of A cross B.
तो इसका मतलब ये होगा कि जब भी कोई भी मैं सबसेट बनाऊंगा ए क्रॉस बी का, कोई भी मैंने सबसेट बनाया ए क्रॉस बी का, क्या होगा वो एक रिलेशन डिफाइन करेगा, राइट। तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि ए क्रॉस बी का कोई भी सबसेट ले लो, चाहे एम्प्टी सेट लो या कोई और सबसेट ले लो, वो हमेशा एक रिलेशन डिफाइन करेगा, कहाँ से कहाँ, जो आगे लिखा है वहाँ से जो पीछे लिखा है वहाँ तक, ठीक है। चलो, तो ये तो होता है रिलेशन के बारे में। और हमें ये भी पता होता है बेसिकली कि जो भी इसके अंदर आएंगे, जैसे सपोज करो अगर मैंने यहाँ पूरा बना दिया, ठीक है, ये पूरा बनेगा तो इसमें कुछ एलिमेंट्स मैं लिख देता हूँ ऐसे जनरल, तो एक बार तो वन के साथ वन टू थ्री ऐसे करके आएंगे मेरे, ठीक है। ऐसे ही एक बार फिर टू के साथ ये सारे आएंगे, थ्री के साथ ये सारे आएंगे, ठीक है। और एक अगर मैं फोर वाले लिखूँ तो फोर कॉमा वन बनेगा, फोर कॉमा टू बनेगा, फोर कॉमा थ्री बनेगा, फोर कॉमा फाइव बनेगा, फोर कॉमा सिक्स बनेगा, फोर कॉमा फोर बनेगा और फोर कॉमा नाइन बनेगा, ठीक है, एंड सो ऑन। ऐसे चलते जाएंगे, ऐसे ही टू के साथ थ्री के साथ भी बनते जाएंगे मेरे, ठीक है। अब देखो तुम्हें ऐसा काम नहीं करना है कि तुम वन के साथ इस वन इस वाले वन के साथ पेयर बनाओगे, इस वाले टू के साथ, ऐसा नहीं करना है हमें। क्यों? क्योंकि हमने ए क्रॉस बी बनाया है। अगर हम बी क्रॉस ए बनाते हैं ना तब यहाँ से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो इसमें एक ऑर्डर होता है तो उसको हमें ध्यान रखना होता है। तो अब एक चीज़ समझो यहाँ से, अब एक बात बताओ, जो भी आगे यहाँ पे मैंने लिख दिया सारे सारे एज it is, इसके पीछे वाले एलिमेंट्स तो पीछे लिखे हुए हैं, ठीक है। अब मैं क्या करने वाला हूँ, मैं एक रिलेशन डिफाइन करने वाला हूँ, ठीक है। तो देखो रिलेशन कैसे डिफाइन करते हैं, हमें इसका भी पता है, X comma Y such that, ऐसे ऑर्डर पेयर होता है, ऑर्डर पेयर इस टाइप का होता है, क्यों? क्योंकि आएगा तो यहीं में से, इसके अंदर से निकलेगा ना वो, तो इसके अंदर से निकलेगा तो इसी फॉर्म का होगा, एक्स कोमा वाई। इनके बीच में रिलेशन क्या है, y is two times of x, x कहाँ से आएगा ए से, और वाई कहाँ से आएगा मेरा बी से। एक्स ए से क्यों आएगा? क्योंकि एक्स आगे लिखा हुआ है, जो आगे लिखा होता है वो कहाँ से आता है, आगे वाले से, जो पीछे लिखा होता है वो कहाँ से आता है, पीछे वाले से, ठीक है। और उनके बीच में रिलेशन क्या है, ये है वो रिलेशन मेन। क्या कहता है वो, कहता है जो भी एक्स होगा ना उसका टू टाइम्स करने पे वाई मिलेगा मुझे, ये है मेन रिलेशन। ये कोई ज़रूरी चीज़ नहीं है, ये कोई ज़रूरी नहीं है, तो हमें पता ही है। ये मेन चीज़ है कि वाई जो है वो टू टाइम्स ऑफ एक्स है। अब देखो एक्स कहाँ से आ रहा है, ए से। अब एक्स ए से आ रहा है तो एक्स के पास क्या क्या पॉसिबल चांसेस है, वो वन हो सकता है, टू हो सकता है, थ्री हो सकता है, फोर हो सकता है, हो सकता है, है ना। तो एक्स के पास पॉसिबल चांसेस क्या क्या है, वो ए से आ रहा है तो वो वन टू थ्री फोर हो सकता है। तो अगर एक्स को मैंने पहले वन ले लिया, ये वाला वन, तो वाई क्या कह रहा है, वाई टू टाइम करके आएगा उसके, तो आगे टू टाइम करके। अगली बार एक्स क्या हो सकता है, टू हो सकता है, तो अगली बार एक्स टू होगा तो वाई क्या आएगा इसका टू टाइम्स करके फोर आ गया, सही है। अगली बार एक्स की वैल्यू पॉसिबल वैल्यू क्या हो सकती है, थ्री हो सकती है, तो एक्स क्या होगा इसका टू टाइम्स करके आएगा। अगली बार एक्स की वैल्यू क्या हो सकती है, पॉसिबल फोर हो सकती है, तो फिर वाई क्या आएगा, फोर कोमा एट, ठीक है। तो ये मेरी रिलेशन डिफाइन हो सकती थी बट नहीं हो पाई। क्यों नहीं हो पाई, देखो ध्यान से।
एक्स ए से आ रहा है तो चेक करो अब, क्या आगे वाले जितने भी लिखे हुए हैं, ये आगे वाले सारे ए में से हैं? ऑब्वियसली तो हमने ए में से उठाए थे। ये भी तो चेक करना पड़ेगा ना कि जो पीछे वाले हैं वो भी ए में है या नहीं है, बी में है या नहीं सॉरी बी की बात हो रही है ना तो पीछे वाले वाई है, वाई मतलब जो पीछे लिखा हुआ है, क्या वो बी में है? चेक कर लो। टू है बी में? हाँ है, ये रहा। फोर है, ये रहा। सिक्स है, ये रहा। एट है, नहीं, एट नहीं है। तो इसकी हेल्प से तो ये बनने वाला था पेयर, बट वो बी की वजह से डिस्कार्ड करना पड़ेगा, अब इसको हटाना पड़ेगा फिर अब, क्यों? क्योंकि इसका जो ये एट था ना वो बी में नहीं है, नो डाउट आगे वाला था, बट हमें तो दोनों देखने हैं ना, तो इस सिर्फ इसकी वजह से, क्योंकि एट जो है वो बी में नहीं था, तो ये कंडीशन फेल कर गई, तो इस पेयर को मुझे यहाँ से हटाना ही पड़ेगा, मजबूरी है मेरी। अब अब ये पूरी कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है, कौन कौन सी? आगे वाला ए में से है, पीछे वाला बी में से है, फाइन। ये रिलेशन भी सेटिस्फाई हो रही है कि जो आगे वाला है उसका टू टाइम्स करने पे पीछे वाला मिलेगा, ठीक है। देखो ये जो मैं समझा रहा हूँ ना, आगे वाला पीछे वाला, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो लगेगा क्या सर देसी भाषा में समझा रहे हैं, बट ट्रस्ट मी आगे जब हम क्वेश्चंस करेंगे ना तो ये ट्रिक बड़ी काम आएगी, आगे वाला और पीछे वाला, इसीलिए डायरेक्ट। तो जो आगे वाला है उसका टू टाइम्स करने पे कौन आएगा? पीछे वाला, ये भी सेटिस्फाई हो रहा है, सेटिस्फाई होगा सारा, तो मतलब ये क्या बनेगी, मेरी रिलेशन बनेगी। और अब तुम चेक भी कर सकते हो, ये जो रिलेशन are मेरी आई है, देखो रिलेशन को दो तरीके से लिखा गया है, एक इस फॉर्म में और एक इस फॉर्म में, ठीक है। तो ये तो हमारी होती है रोस्टर फॉर्म, जिसमें डायरेक्ट तुम लिख देते हो एलिमेंट्स को, ये लिख दिया मैंने एलिमेंट्स, कोई नोटेशन की यूज़ नहीं हुई। एक होती है सेट बिल्डर फॉर्म, जिसमें तुम नोटेशन की हेल्प से लिखते हो, ठीक है। तो मैंने दोनों लिख दी, तो पेपर में वो किसी भी फॉर्म में क्वेश्चन दे सकता है, ठीक है। चलो तो अब देखो रिलेशन बन गई, रिलेशन ये सारी कंडीशन सेटिस्फाई भी कर रहा है, ठीक है। अब देखो कुछ चीज़ें जो मैं समझा रहा हूँ यहाँ पे, हमने ये भी पढ़ा था कि डोमेन ऑफ अ रिलेशन क्या होता है। तो जो ये आगे वाले एलिमेंट्स निकलेंगे ना, देखो अब जो आगे वाले एलिमेंट्स है कौन कौन है, वन टू थ्री, वो सारे ए में से आ रहे हैं, बट ए के सारे नहीं है, वो है तो ए में से ही, बट ए में फोर भी था, यहाँ फोर नहीं है, तो यहाँ कम हो गए ना, बट है कहाँ से, ए से ही। तो ये जितने भी आगे वाले एलिमेंट्स हैं ना, तुम इनको उठा कर एक सेट में डाल दो। आगे वाले कौन कौन है, वन टू थ्री, और ऐसे ही जो पीछे वाले हैं उनको भी टू फोर सिक्स को टू फोर सिक्स मैंने डाल दिए। ये जो आगे वाले एलिमेंट्स का सेट होता है ना, जो आगे लिखे होते हैं, ये जो आगे लिखे होते हैं, इनका जो सेट होता है ये, इसको बोलते हैं domain, domain of a relation, ठीक है। और जो ये पीछे वाले एलिमेंट्स मैंने लिखे हैं ना सेट में, इसको बोलते हैं रेंज। इसको क्या बोलेंगे हम हमेशा, रेंज, फिक्स्ड है, इनका नाम है कि आगे वाले एलिमेंट्स को उठा के सेट में डालोगे तो डोमेन बोलेंगे, पीछे वाले एलिमेंट्स को उठा के सेट में डालोगे तो रेंज बोलेंगे। एक चीज़ और, जो ये ए क्रॉस बी में पीछे वाला सेट होता है ना, जो फिक्स्ड होता है ये वाला, इसको हमेशा हम कोडोमेन बोलते हैं, हमेशा, ऑलवेज।
ठीक है, इसको हम क्या बोलेंगे हमेशा? कोडोमेन, ये फिक्स्ड है। और एक चीज़ और तुम्हें पता ही है कि जो रेंज होती है वो हमेशा कोडोमेन का सबसेट होती है, always range is a subset of codomain, और ये ट्रू भी है। रेंज कहाँ से बनी थी? पीछे वाले एलिमेंट से। पीछे वाले एलिमेंट्स कहाँ से आए थे? बी में से, है ना। तो ये जो पीछे वाले एलिमेंट्स है क्या इसका सबसेट होंगे ना, बट पीछे वाले एलिमेंट्स हम क्या बोलते हैं? रेंज बोलते हैं। और इसको क्या बोलते हैं? कोडोमेन बोलते हैं। तो range is a subset of codomain, very very important relation. ठीक है, तो ये तो था जो हम लोगों ने पहले पढ़ा है, मैंने वो फटाफट रिकैप कर दिया उसका। ठीक है, अब समझो चीज़ को जो हमें ट्वेल्थ में करना है। ट्वेल्थ में एक चीज़ फिक्स्ड है, हमारा जो ए और बी सेट है ना वो हमेशा सेम होंगे, अलग अलग नहीं होंगे। ठीक है, तो हमारे क्लास ट्वेल्थ के सिलेबस में, इन क्लास ट्वेल्थ सिलेबस, ठीक है, A is always equals to B. ये जो सेट ए है, ये जो आगे वाला सेट होता है, जो पीछे वाला सेट होता है, मतलब ये जो सेट होते हैं ये हमेशा इक्वल होंगे, हमेशा इक्वल पूरे सिलेबस में। ठीक है, अब चीज़ को समझो, तुमने क्या बोला? A relation R from a non empty set A to a non empty set B. यार इतनी बड़ी अंग्रेजी लिखने का क्या मतलब, इतनी बड़ी अंग्रेजी लिखने का क्या मतलब है? ठीक है, हम अंग्रेजी पढ़ रहे हैं, मैथ्स पढ़ रहे हैं। तो जब भी इसकी बात होगी, जब भी इसकी बात होगी, मतलब जब भी ट्वेल्थ क्लास में हम हो चुके हैं, तो हम क्या बोलेंगे? हम हमेशा इतनी बड़ी अंग्रेजी नहीं बोलेंगे भाई, हमारी बस की बात नहीं है। हम शॉर्ट फॉर्म में बोलेंगे a relation in a set A, that's it. A relation in a set A. अब कोई कंफ्यूजन तो है ही नहीं है, ट्वेल्थ क्लास है, ए और बी तो इक्वल होंगे, ये दोनों तो इक्वल होने हैं, अंडरस्टूड है, एक ही नॉन एम्प्टी सेट होगा। ठीक है, तो ये बकवास लिखने की कोई जरूरत नहीं है। A relation from a non empty set A to a non empty set A, फिर तो ये बोलेंगे ना हम इसको, यहाँ पे भी ए आ गया इस बार तो, है ना, तो ये बोलना पड़ेगा ना, a relation from a non empty set A to a non empty set B, discard it. अब से हम ये बोलेंगे अ रिलेशन are, इसका नाम अगर आर है तो आर, are to है तो are to, जो भी तुम नाम दोगे रिलेशन को, a relation R in a set A, इसका मतलब क्या होगा ये, ठीक है। तो हमेशा इसका मतलब क्या होगा ये कि वो आर अगर ऐसे लिखा गया मतलब R is a relation from a non empty set A to a non empty set A, क्योंकि सेट तो दोनों सेम होने हैं। ठीक है, चलो तो ये चीज़ हो गई यहाँ पर। एक चीज़ और समझा देता हूँ मैं छोटी सी जो हमारे काम की है। देखो ये यहाँ से क्लास ट्वेल्थ का स्टार्ट हो गया है, मतलब मैं स्टार्ट कर चुका हूँ ट्वेल्थ का, ये इलेवंथ का सारा जो मैंने रिकॉल करवाना था करवा दिया। ठीक है, अब एक चीज़ और समझो। अब देखो ये ऑर्डर्ड पेयर है वन कोमा टू, ये भी ऑर्डर्ड पेयर है, ये भी ऑर्डर्ड पेयर है। ऑर्डर्ड पेयर मतलब इनकी पोजीशंस फिक्स है, ये वाली बात अभी लिखवाई थी ना मैंने, one comma two is never equal to two comma one यहाँ पे। ठीक है, चलो तो अब एक चीज़ समझो, ये आ गया ना ऐसे। अब देखो वन कोमा टू क्या है, ये सेट है ना, रिलेशन क्या है, सेट ही तो है, ये सेट की फॉर्म में लिखा हुआ है ना, राइट। चलो अब वन कोमा टू जो है वो इस आर के अंदर आ रहा है, वन कोमा टू जो है वो आर के अंदर आ रहा है। मैं एक नोटेशन समझा रहा हूँ जो हम फ्रिक्वेंटली यूज करने वाले हैं।
जो वन कोमा टू है वो आर के अंदर आ रहा है है ना? और आर क्या है? एक सेट है और ये एलिमेंट है उसका। तो एलिमेंट के लिए कौन सी नोटेशन यूज़ करते हैं? बिलोंग्स टू वाली। तो मैं इसे लिख सकता हूँ ना इसके अकॉर्डिंग कि भाई वन कोमा टू, यहाँ पे हेडिंग लिख लेना, हम नोटेशन की बात कर रहे हैं, एक नोटेशन ड्राइव कर रहे हैं हम, कि one comma two belongs to R, यही बात है। वन कोमा टू are में आ रहा है, आर क्या है? सेट है ना, और ये क्या है? सेट का एलिमेंट है। अगर ये सेट का एलिमेंट है तो उसके लिए मैं ये नोटेशन यूज कर सकता हूँ, फिर तो कोई गड़बड़ी नहीं है यहाँ पे हमारी, है ना। चलो तो वन कोमा टू क्या हो गया? बिलोंग्स टू are हो गया। अब बात समझो, जब भी ऐसा कुछ होगा, जब भी कोई रिलेशन मैं लूंगा उसके अंदर कुछ एलिमेंट्स आएंगे, जैसे वन कोमा टू इसमें आ गया, टू कोमा फोर इसमें आ गया, है ना, ऐसे ही थ्री कोमा सिक्स आ गया इसमें, उसके अलावा तो कुछ नहीं आएगा ना, तो ये तीन ही आ रहे हैं। तो इसका मतलब क्या होता है, अगर इसको मैं समझाने की कोशिश करूँ तो इसका मतलब ये होता है कि one is related to two using this relation R, two is related to four using this relation R. और इसको शॉर्ट फॉर्म में मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ और इसी चीज़ को, ठीक है, इसका मतलब क्या है, one is related to two using this relation R, two is related to four using this relation R. और इसको मैं शॉर्ट फॉर्म में भी लिख सकता हूँ भाई, कैसे, one is related to two, simple, ठीक है। जो आगे है वो लेफ्ट साइड में, बीच में जो रिलेशन है मेरी वो, और राइट साइड में जो पीछे लिखा होगा। तो इसको कैसे लिखूंगा फिर मैं, two is related to four, three comma six को कैसे लिखूंगा फिर मैं, three is related to six, ठीक है। तो ये नोटेशन है। तो अब से हम इसका भी यूज़ करने वाले हैं कि जब भी मैं बोलूँगा कि कोई एलिमेंट इस रिलेशन के अंदर आ रहा है, कोई ऑर्डर्ड पेयर आ रहा है, तो इसका मतलब होगा कि आगे वाला रिलेटेड है पीछे वाले से यूजिंग this relation are, और इसको मैं ऐसे भी मेंशन कर सकता हूँ, ठीक है। तो जो ट्वेल्थ क्लास का सिलेबस है ना, उसमें देखो इसकी ज़रूरत नहीं पड़ने वाली तुम्हें, मैंने जो भी पढ़ाया है, बट मैं चाहता था एक बार तुम्हें वो फ्रेश हो जाए, मतलब वो फ्रेश होगा ना, बूस्टअप हो जाएगी जो हमने पहले पढ़ा था कि वो क्या पढ़ा था। अगर मैं डायरेक्ट स्टार्ट करूँगा ट्वेल्थ क्लास का तो हो सकता है कि तुम्हें थोड़ी कन्फ्यूजन है यार, रिलेशन क्या होता है, ये क्या होता है, वो क्या होता है, है ना। तो एक बार मैंने फ्रेश स्टार्ट करवा दिया तो मैं ब्रशअप हो गया अब सब कुछ। इसे किसी को नोट डाउन करना है तो नोट डाउन कर लो, कोई हिचकिचाने वाली बात नहीं है। इसे नोट डाउन करना है तो इसे नोट डाउन कर लो। फिर हम स्टार्ट करते हैं प्रॉपर सिलेबस अपने क्लास ट्वेल्थ का, ठीक है। चलो, तो ये हमें समझ में आ गया है कि क्लास ट्वेल्थ के सिलेबस में जो सेट ए है और जो सेट बी है वो हमेशा इक्वल होंगे, मतलब एक ही सेट होगा। और उस केस में ये जो फ्रेज होता है relation from a non empty set A to a non empty set B, इसकी जगह पे मैं क्या बोलूँगा, a relation in a set A, ठीक है, that's it. चलो फिर स्टार्ट करते हैं हमारा सिलेबस। तो जो हमारा सिलेबस स्टार्ट होता है ट्वेल्थ क्लास का, वो इस टॉपिक से स्टार्ट होता है, टाइप्स ऑफ रिलेशंस, कि रिलेशंस कितने टाइप्स की होती है, ठीक है। तो हम क्या पढ़ने वाले हैं कि टाइप्स ऑफ रिलेशंस, मतलब रिलेशंस तो हमें पता लग ही गया। अब उन रिलेशंस में ना कुछ स्पेसिफिक बातें होती हैं, कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं जिनके बेसिस पे उनको नाम दिया गया है, ठीक है। तो सबसे पहली रिलेशन जो है वो है एम्प्टी रिलेशन।
अगर मैं वन मार्क के क्वेश्चंस की बात करूँ, ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस की बात करूँ, तो ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। वो तुम्हें कोई रिलेशन दे देगा, एक सेट दे देगा और इनमें से पूछ लेगा कि बताओ ये कौन से वाली रिलेशन है, ठीक है। तो हम पाँच या छः टाइप के रिलेशन पढ़ेंगे और वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और बहुत सिंपल भी है। एम्प्टी रिलेशन, नाम से पता लग रहा है एम्प्टी रिलेशन, वो रिलेशन जो एम्प्टी होगी, मतलब वो रिलेशन जिसमें कोई भी ऑर्डर्ड पेयर नहीं होगा। जैसे हमने यहाँ पे बनाया था ना अभी, आर को बनाया था one comma two, two comma four, three comma six, कुछ भी ना आए उसमें, खाली रिलेशन हो वो, मतलब वो बिल्कुल एम्प्टी हो। लेकिन रिलेशन तो है ना, रिलेशन मतलब सबसेट, सबसेट मतलब सेट, तो रिलेशन क्या होता है, एक सेट होता है, पर सेट तो हमें बनाना पड़ेगा फिर, ठीक है। तो a relation R in a set A, इसका क्या मतलब है, a relation R in a set A का मतलब R is a relation from a non empty set A to a non empty set A, ठीक है, is called the empty relation if no element of A is related to any element of A। मतलब कोई भी एलिमेंट किसी के साथ, कोई भी एलिमेंट ए का किसी दूसरे एलिमेंट के साथ या उसी के साथ जुड़ा ही नहीं होगा, किसी भी के साथ, चाहे खुद के साथ भी, ठीक है। तो no element of A is related to any element of A. अगर जुड़ गया, जैसे सपोज करो आर मैंने डिफाइन किया one comma one, one comma two, ठीक है, ऐसे ऐसे मैं करता गया एंड सो ऑन, कुछ कुछ कर दिया मैंने, फाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स डाल दिया यहाँ पे। अब वन तो वन से रिलेटेड हो गया ना, वन टू से भी रिलेटेड हो गया, ऐसे टू थ्री से हो सकता है, फाइव नाइन से हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, राइट। लेकिन मैं क्या कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ भाई कोई भी एलिमेंट किसी के साथ भी जुड़ा ना हो, मतलब कोई एलिमेंट खुद के साथ भी ना जुड़ा हो, मतलब ये भी ना हो उसमें, ठीक है, ये भी ना हो, कुछ भी ना हो उसमें, खाली पड़ा हो यार वो बिल्कुल, ठीक है, that is, तो उस केस में जो मेरा आर है, आर क्या बनेगा, सेट बनाना है ना, अगर आर को सेट बनाना है तो आर क्या बनना चाहिए, एम्प्टी सेट। एम्प्टी सेट किससे डिफाइन करते हैं हम, ऐसे फाई लगा देते हैं, और फाई तो सबका सबसेट होता ही है, तो देखो ये तो ट्रू हो ही गया कि आर एम्प्टी सेट हो जाएगा, और एम्प्टी सेट तो सबका सबसेट होता है, ये भी सेट है, ठीक है। तो अगर कोई भी एलिमेंट ए का किसी भी एलिमेंट ए के साथ जुड़ा ना हो तो वो जो रिलेशन बनती है उसको बोलते हैं हम एम्प्टी रिलेशन, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल कराता हूँ मैं इसके, सेट ए ले लिया मैंने वन थ्री फाइव और सेवन, सेट ले लिया मैंने वन थ्री फाइव और सेवन। अब इसके ऊपर मैं एक रिलेशन डिफाइन करता हूँ, देखो कैसे, ठीक है। चलो तो मैंने डिफाइन किया इसको A comma B such that A minus B is one, और ए और बी कहाँ से आएँगे दोनों इस बार, एक सेट सेम ए से, ठीक है, क्योंकि इस बार जो कार्टेशियन प्रोडक्ट बनेगा वो क्या बनेगा, ए क्रॉस ए, है ना, वो क्या बनेगा, ए क्रॉस ए। तो जो आगे वाला होगा वो भी ए से, जो पीछे वाला होगा वो भी ए से, ठीक है। और उनके बीच में जो रिलेशन मैंने डिफाइन किया है वो क्या है, ये कि वो जो दो नंबर मैं उठाऊँगा ए में से, ए और बी, उनका डिफरेंस हमेशा वन होना चाहिए।
जो नंबर मैं यहाँ से उठाऊँगा, कोई भी दो नंबर उठाऊँगा ना, उनका डिफरेंस वन होना चाहिए। ये ओड नंबर्स हैं। अगर मैं कोई भी दो ओड नंबर उठा लूँ यहाँ से, कोई भी दो उठा लूँ, कभी उनका डिफरेंस वन आएगा? कभी आ ही नहीं सकता, पॉसिबल ही नहीं है। क्यों? कि कोई भी दो ओड नंबर ले लो, कोई भी दो ओड नंबर ले लो, उनका डिफरेंस टू हो सकता है, वन कभी नहीं होगा, राइट। तो इसमें ऐसा कोई पेयर आएगा? कोई पॉसिबल ही नहीं है। तो इसमें अगर ऐसा कोई पेयर ही नहीं आएगा तो क्या बनेगा मेरा? एम्प्टी सेट बनेगा। और जैसे ही एम्प्टी सेट बन गया, वो रिलेशन होती है, उसको हम क्या बोल लेंगे? एम्प्टी रिलेशन, ठीक है। तो ये एक एग्जांपल हो गया मेरा एम्प्टी रिलेशन का। क्या करना है मुझे वहाँ पे, मैंने एक ऐसा एग्जांपल देना था जिसके अंदर कोई भी ऑर्डर्ड पेयर ना आए, मैंने दे दिया। मैंने ऑड नंबर्स ले लिए और उनका डिफरेंस क्या दिखा दिया, वन। ऑड नंबर्स का डिफरेंस कभी बना ही नहीं सकता, तो कैसा कोई पेयर ही नहीं बनेगा। ऐसा पेयर नहीं बनेगा तो कौन सा सेट आएगा? एम्प्टी सेट आएगा मेरा, ठीक है। तो this is what we call an empty set, कि भाई ये एम्प्टी सेट बनेगा, ठीक है। बहुत सिंपल सा एग्जाम्पल है। चल एक रिलेशन और करते हैं, उसका नाम है universal relation. Universal relation, universal relation का मतलब होता है कि जब ए का हर एलिमेंट हर दूसरे एलिमेंट से जुड़ा होगा और खुद से भी जुड़ा होगा, ठीक है। मतलब a relation R in a set A is said to be universal relation, या द यूनिवर्सल रिलेशन यूनिक होगा, the universal relation if each element, if each element of A is related to every element of A, मतलब A का हर एलिमेंट A के हर एलिमेंट से रिलेटेड होगा, ठीक है। अच्छा, अगर ऐसा हो गया each element of A is related to every element of A, her element के साथ जितने भी पॉसिबल हो सकते हैं, तो इसका मतलब तो ये होगा ना फिर that is are किसके इक्वल हो जाएगा फिर तो ए क्रॉस ए के, क्योंकि हर एलिमेंट के साथ रिलेटेड होने का मतलब क्या है, इसके अंदर हर एक ऑर्डर्ड पेयर आएगा किसका, ए क्रॉस ए का, तो दोनों इक्वल हो जाएँगे। तो यूनिवर्सल रिलेशन वो होती है जहाँ पे वो रिलेशन उस Cartesian product A cross A के इक्वल हो जाए। अगर ऐसा हो गया तो उसे हम बोलते हैं यूनिवर्सल रिलेशन, ठीक है। जैसे देखो फॉर एग्जांपल मैंने एक सेट लिया ए, सेट में ले रहा हूँ one two three four five six, right. Relation define कर रहा हूँ, देखो मैं कैसे, A comma B such that A minus B is less than six, A B belongs to A. देखो ये तो है, ये भी है कि वो दोनों ए से आने चाहिए, ये दोनों, ठीक है। रिलेशन क्या है उनके बीच में कि उनका जो डिफरेंस होगा ना वो सिक्स से लेस होना चाहिए। यहाँ पे तुम कोई भी दो नंबर ले लो, कोई भी दो नंबर ले लो, उनका डिफरेंस हमेशा सिक्स से कम तो आना ही है। मैक्सिमम डिफरेंस कितना हो सकता है, वन और सिक्स में हो सकता है। मैक्सिमम डिफरेंस कितना होगा, फाइव का होगा। सिक्स से छोटा होना चाहिए ना, फाइव तो ऑलरेडी सिक्स से छोटा ही होता है। तो इसके अंदर सारे के सारे तुम कोई भी ऑर्डर्ड पेयर बना लो, ए भी उठा लो, किसी को ए मान लो, किसी को बी मान लो, उनका डिफरेंस ले लो, वो हमेशा सिक्स से छोटा तो आना ही आना है। तो इसका मतलब क्या होगा कि इस रिलेशन के अंदर जितने भी एलिमेंट्स होंगे, जो भी आएँगे, वो सारे कहाँ से आने वाले हैं मेरे, ए क्रॉस ए से। तो ये किसके इक्वल होगा फिर मेरे? ए क्रॉस ए के, ठीक है। तो आर किसके इक्वल हो गया मेरा? ए क्रॉस ए के, क्योंकि सारे के सारे ऑर्डर्ड पेयर्स आ जाएँगे यार। तुम बना के देखो ए के साथ ए के ऑर्डर्ड पेयर, ठीक है, तुम बना के देखो, उनका डिफरेंस लेके देखो, सारे के सारे ए क्रॉस ए आ जाएँगे, ठीक है। बेशक करके देख लेना, सिक्स क्रॉस सिक्स यहाँ तो सिक्स एलिमेंट्स है ना, तुम फोर के साथ लेके देख लो, how does it matter. इसको फोर तक कर दो, थ्री तक कर दो, यहाँ पे फोर कर लो फिर, ठीक है, तो सारे सारे आ जाएँगे मेरे। आई बात समझ में? तो जैसे सपोज मैंने इसको यहाँ पे फोर तक कर दिया और यहाँ पे भी मैंने फोर कर दिया, तो तुम सारे डिफरेंस लेके देख लो जितने भी आएँगे, और फिर एक रो से बना के देख लो, सारे के सारे एलिमेंट्स इसके अंदर आ जाएँगे मेरे, ठीक है। तो इसे नोट डाउन करो, फिर हम आगे चलते हैं, कुछ और चीज़ों के बारे में बात करते हैं। एक चीज़ और यहाँ पे जो नोट करने वाली वो ये है कि ये जो रिलेशन हमने डिफाइन किया ना, both the empty relation and universal relation, इनको हम बोलते हैं are called trivial relation, are called trivial, या इनको हम एक दूसरे नाम से एक्सट्रीम रिलेशन भी बोल देते हैं, ठीक है, ट्रिवियल या एक्सट्रीम रिलेशन, ठीक है। इसे नोट डाउन करो, फिर हम आगे चलते हैं, कुछ और इंपॉर्टेंट रिलेशन करते हैं। तो चलो आगे चलते हैं। अब एक चीज़ समझो, हम चैप्टर वन पढ़ रहे हैं, ठीक है, रिलेशंस एंड फंक्शंस। तो इस चैप्टर में से फोर या सिक्स मार्क्स के एक क्वेश्चन पक्का आता है, या तो फोर का या सिक्स का आना ही आना है। और जो टोटल चैप्टर की वेटेज है वो फोर, फाइव या सिक्स की होगी, बट सिक्स का मार्क्स का क्वेश्चन आना बहुत रेयर है। क्यों? क्योंकि चैप्टर वन और टू को मिला के टोटल एट मार्क्स की यूनिट बनती है। चैप्टर वाइज वेटेज कहीं नहीं होती है, तो उस यूनिट की जो वेटेज है वो एट मार्क्स की है। तो जो चैप्टर टू है उसकी वेटेज टू या थ्री मार्क्स की होती है, ठीक है। और कभी-कभी बहुत रेयर उसकी वेटेज जो है फोर मार्क्स की बनती है चैप्टर टू की। तो उसके अकॉर्डिंग जो चैप्टर वन होता है उसकी वेटेज या तो फोर होती है या फाइव या बहुत रेयर चांस में सिक्स होगी, पर that doesn't matter, चाहे उसकी वेटेज चैप्टर वन की फोर मार्क्स हो या फाइव हो या सिक्स हो, एक क्वेश्चन या तो फोर का या सिक्स का तो आना है, मस्ट है। और वो भी मैं बताऊंगा इन दो टॉपिक में से ही आएगा, इसके अलावा नहीं आएगा, वो भी मैं पहले ही बताऊंगा कि इसमें से आने वाला है, ठीक है। तो अब मैं जो आगे कराने वाला हूँ बेसिकली ये जो टॉपिक स्टार्ट होगा अभी हम वही पढ़ेंगे, टाइप्स ऑफ रिलेशंस दो हम पढ़ चुके हैं, एम्प्टी और यूनिवर्सल, अब हम तीन और पढ़ेंगे। ये तीन रिलेशन जो हम पढ़ेंगे ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इन्हीं तीनों के ऊपर एक चार मार्क्स का या सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन बनता है, ठीक है। चलो, तो जो थर्ड टाइप ऑफ रिलेशन है उसका नाम है रिफ्लेक्सिव रिलेशन। बहुत ईजी है रिफ्लेक्सिव रिलेशन। बेसिकली तुम्हें करना क्या है, a relation R in a set A is said to be reflexive If A comma A belongs to R for all A belongs to A. हम क्या पढ़ रहे हैं? रिलेशन, मतलब कोई एलिमेंट होता है वो दूसरे से रिलेटेड होता है, ठीक है। जैसे सपोज वन कोमा टू है वो बिलोंग कर रहा है आर में, इसका मतलब क्या है कि one is related to two using R. इसको हम ऐसे भी लिखते हैं one is related to two using this R, ठीक है। देखो ये कह रहा है कि ये ना ए और ए होना चाहिए, मतलब सेम सेम, मतलब कोई भी एलिमेंट मैं लूंगा फॉर ऑल के लिए ट्रू, इसका मतलब हमें पता है फॉर ऑल होता है, मतलब फॉर ईच फॉर एवरी, हर एक के लिए ट्रू होना चाहिए। मतलब अगर ए लूँ मैं कैपिटल, अगर देखो तो मैं एक सिंपल सी बात में अगर बात करूँ मैं, तो सपोज करो जैसे मेरा सेट है ए, यहाँ पे मैं कुछ लिखूंगा अभी, don't write now, तो let us suppose मेरे पास ए है वन टू थ्री, ठीक है। तो जो भी रिलेशन इसके ऊपर बनेगी, जो भी रिलेशन बनेगी उस रिलेशन के अंदर ना ये पेयर पक्के आने चाहिए, सेम सेम वाले, और सभी के लिए आने चाहिए, for all A belongs to capital A, इन सभी के लिए सेम सेम पेयर आने चाहिए। सेम सेम मतलब जैसे फॉर ऑल की बात कर रहा है ना वो, तो ये सेम सेम भी होने चाहिए, मतलब वन कॉमा वन। Then जो भी रिलेशन लेटर से आर है मस्ट have कौन कौन होना चाहिए, one comma one, two comma two, three comma three, one comma one, two comma two and three comma three. मतलब जब भी कोई सेट वो ए देगा उसका हर एलिमेंट, उसका हर एलिमेंट खुद से ही रिलेटेड होना चाहिए। ये तो कर रहा है वो, one is related to one, two is related to two, three is related to three. इसके अलावा चाहे जो मर्जी हो, we don't care, ये जरूर होना चाहिए उसके अंदर, चाहे इसके अलावा कुछ भी ना हो, चाहे इसके अलावा अनगिनत नंबर ऑफ एलिमेंट्स हो, चाहे कोई भी हो, पर ये होना मस्ट है। और ये कहाँ से आएंगे, इस सेट से। अगर इसमें फोर भी होता है यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या आता, फोर कॉमा फोर भी होना चाहिए था। मतलब जितने सेट ए में एलिमेंट्स होंगे उसके अकॉर्डिंग ये सेम सेम वाले होने चाहिए। मतलब that is every element of A is related to itself, is related to itself. मतलब मैं कोई भी एलिमेंट लूंगा ए का, इस कैपिटल ए का, तो वो खुद के साथ रिलेटेड होना चाहिए। रिलेटेड कब होगा, जब वन कॉमा वन इस आर में आएगा, टू कॉमा टू आएगा, थ्री कॉमा थ्री आएगा, जितने भी एलिमेंट्स हैं सबके लिए ट्रू होगा तब। तो हम तब बोलेंगे वो जो रिलेशन है वो रिफ्लेक्सिव। देखो मैंने मस्ट लिखा है, मैंने ओनली नहीं लिखा। ओनली का मतलब होगा जब सिर्फ यही आएंगे। मैंने लिखा मस्ट, मतलब ये होने चाहिए, इसके अलावा चाहे कुछ हो चाहे कुछ ना हो, we don't care, but जो भी यहाँ है ये खुद के साथ रिलेटेड होने चाहिए सारे एलिमेंट्स, तब ये फॉर ऑल का मतलब है, ये तुम्हें पता होगा, ठीक है। This is called for all, हम लिखते हैं ना ऐसे फॉर ऑल, तो उसकी नोटेशन होती है ये, ठीक है। तो for all A belongs to capital A, ये होना मस्ट है, ठीक है। चलो तो इसको ऐसे स्टार बना के लिख लो ताकि तुम्हें एक हिंट सा रहेगा कि तुम्हें करना क्या है बेसिकली, ठीक है। मैं एग्जांपल करवा देता हूँ। Let us suppose मैंने ए ले लिया one two three four five six, ठीक है, और मैं एक रिलेशन डिफाइन कर रहा हूँ x comma y such that y is divisible by x.
और एक्स वाई कहाँ से आ रहे हैं मेरे? फिर ए से, ठीक है। तो ये मैंने एक रिलेशन डिफाइन कर दी। कैसे डिफाइन किया? देखो ये तो होता ही है, और ये भी होता है कि ये दोनों जो मैं ऑर्डर्ड पेयर बनाऊंगा उसका आगे वाला पीछे वाला दोनों कहाँ से आने चाहिए? उस ए सेट में से। इस बार हमारे पास एक ही सेट है, तो क्या कह रहा है? कह रहा है वाई, वाई मतलब सेकंड वाला, जो पीछे वाला है that has to be divisible by X, मतलब ये जो पीछे लिखा जाएगा उसको डिविजिबल होना पड़ेगा आगे वाले से। तो ऐसे से जो भी कंडीशन सेटिस्फाई करेंगे वो वो यहाँ पे ऑर्डर्ड पेयर बना देंगे, है ना। अब देखो एक बात बताओ, अगर मैं चेक करना चाहता हूँ ये रिफ्लेक्सिव है तो क्या ट्रू होना चाहिए? ये कंडीशन ट्रू होनी चाहिए कि every element is related to itself. मतलब अगर ए में one two three up to six है तो one one two two three three four four five five six six जरूर आना चाहिए, और आएगा भी। देख लो वन वन कब आएगा इसमें? जब पीछे वाला आगे वाले से डिविजिबल होगा। One is divisible by one, true है, ये भी आएगा। Every number is divisible by itself except zero, सही है, फिर तो ये भी आएगा। और मैं हम में से नहीं उठा रहा, मैं यहाँ से उठा रहा हूँ, क्योंकि हमें कहाँ से उठाने होते हैं एलिमेंट्स? ए में से। तो मैंने यहाँ से उठाए, फोर फोर हो गया, फाइव फाइव हो गया, सिक्स सिक्स हो गया। इसके अलावा भी तो आ सकते हैं ना, बट हमें देखो, हमें चेक तो सिर्फ इतना ही करना था, हमें सिर्फ ये चेक करना था, इसके अलावा चाहे जो मर्जी भी हो, बट वो आएंगे तो है, तो मैं रिलेशन तो पूरी बना के लिखूंगा, लेकिन इतना होने से सिर्फ चेक हो गया कि वो रिफ्लेक्सिव पक्का होगी, ठीक है। क्यों? क्योंकि ए कॉमा ए आ गया for all A belongs to capital A, ठीक है, तो अब ये कंफर्म हो गया। तो इसके अलावा भी देख लेते हैं कौन कौन आ सकता है। अगर मैं पहले उठाऊं वन और उठाऊं टू, तो two is divisible by one possible है, तो यहाँ पे फिर एक आएगा वन कॉमा टू हो सकता है, two is divisible by one, one तो हर नंबर को डिवाइड कर देता है, तो ऐसे कर करके सारे लिखे जाएंगे, ठीक है। ये, अ, I think मैंने उल्टा लिख दिया, that has to be one comma three, one comma four, one comma five, one comma six, ठीक है। अब देखो उल्टा नहीं लिख सकता इसका, मैं फाइव कॉमा वन नहीं लिख पाऊंगा मैं। फाइव कॉमा वन क्यों, कब आएगा इसके अंदर, आर के अंदर, जब वन पीछे वाला, पीछे वाला मतलब वाई, ये डिवाइजिबल बाय आगे वाला होगा, नहीं हो सकता ना। One is not divisible by five तो नहीं आएगा फाइव कॉमा वन, ठीक है। और देख लेते हैं, अब वन के साथ तो सारे हो गए, अब टू से देखते हैं, three is not divisible by two नहीं बनेगा, two is not divisible by three ये भी नहीं बनेगा, four is divisible by two तो ये आएगा मेरा टू कॉमा फोर, सही है। टू के साथ फिर सिक्स भी आएगा, इवन नंबर है सारे, ठीक है। उसके बाद थ्री आ गया तो फोर नहीं होगा, फाइव नहीं होगा, सिक्स होगा, फोर उसके बाद कोई भी नहीं होगा, और उल्टा भी नहीं हो पाएगा कि सिक्स फाइव से होगा, फाइव फोर से होगा, ऐसा भी नहीं हो पाएगा, तो मैक्सिमम यही बन पाएंगे। तो ये जो रिलेशन है ये ऐसे लिखी गई थी, वो एक्चुअली ये रिलेशन है, लेकिन ये ऑलरेडी रिफ्लेक्सिव तो हो चुकी थी, हमें सिर्फ इतना चेक करना था, फालतू जो भी है we don't care. Reflexive के लिए सिर्फ इतना चेक करना है कि जो भी सेट वो देगा उसके अंदर same same A comma A जरूर होना चाहिए, every element is related to itself, ठीक है। चलो एक एग्जाम्पल और करते हैं। Let us suppose मैंने ए ले लिया, the set of all human beings, Set of all human beings, ठीक है, जितने भी दुनिया में ह्यूमन बींग्स हैं। और आर को मैं कैसे डिफाइन कर रहा हूँ, देखो A comma B, don't think कि यहाँ पे एक्स वाई लिया था, यहाँ पे बी लिया था, नोटेशंस हैं, ठीक है। A and B work at the same place, ठीक है, और ए और बी कहाँ से आ रहे हैं मेरे, कैपिटल ए से। अब इसको मुझे चेक करना है कि ये रिफ्लेक्सिव होगी या नहीं होगी। अब एक चीज़ बताओ, यहाँ तो ए में फाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट्स है तो उसको मैंने ऐसे लिख दिया, ये तो set of all human beings है ना, दुनिया में तो बहुत सारे होंगे, मैं सेट थोड़ी लिखूंगा यहाँ पे पूरा का पूरा। लेकिन अब मैं कॉमन सेंस तो लगा सकता हूँ ना, क्या करना है मुझे कि भाई ए कोमा ए होना चाहिए, बी की जगह पे भी ए आ जाए, है ना। रिफ्लेक्सिव कब होगा, जब ए कोमा ए होगा, मतलब ए कोमा ए बनेगा। अच्छा ए कोमा ए कब बनेगा, लेट सपोज मैंने अपने आप को ही ले लिया, मैं ए हूँ ये वाला, ठीक है, और यहाँ भी मैं आऊँगा, कब आ पाऊंगा मैं, ये ए कोमा ए कब आएगा इसमें, जब ये और ये work at the same place. भाई मैं और मैं तो एक ही जगह पे काम कर पाएंगे ना, ऐसे थोड़े कि मैं यहाँ हूँ और मैं वहाँ हूँ, नहीं है ना। तो ए कोमा ए तो ऑलवेज ट्रू होगा ना इस रिलेशन के लिए, क्यों, क्योंकि ए कोमा ए मतलब सेम पर्सन, ये भी सेम है ये भी सेम है, मतलब ये अंकित है तो ये भी तो अंकित होगा, तो both are working at the same place. Both का मतलब मैं हूँ, कोई और अंकित की बात नहीं हो रही है, मेरी बात हो रही है, ठीक है। तो ए कोमा ए तो इसमें आएगा और ये हर एक के लिए ट्रू होगा ना, चाहे तुम भी हो, तुमको यहाँ रखो और यहाँ रखो, दोनों को यहाँ रख दो सेम, तो तुम यहाँ वाला और तुम यहाँ वाले, both work at the same place. भाई मैं और मैं तो एक ही जगह काम करेंगे ना, तो अंडरस्टूड है, आर इज रिफ्लेक्सिव, ठीक है। तो ये हम लास्ट में लिख सकते हैं कि आर इज रिफ्लेक्सिव रिलेशन, हम यहाँ भी लिख सकते हैं, यहाँ भी लिख सकते हैं, ठीक है। चलो एक एग्जाम्पल और करते हैं इसके ऊपर, विचित्र एग्जाम्पल है। फिर से ए ले लिया मैंने, the set of all human beings, ठीक है, चलो, और आर ले लिया मैंने X comma Y such that X is a, X is the husband of Y, ठीक है। अब इसके बारे में बात करते हैं, जो आगे वाला है वो पीछे वाले का हस्बैंड है, मतलब ये वाइफ है और ये हस्बैंड है, ठीक है। अब अगर इसको रिफ्लेक्सिव होना है तो यहाँ पे एक्स है तो यहाँ पे भी एक्स होना चाहिए, राइट। मतलब एक्स और यहाँ पे एक्स कब आएगा, जब ये रिलेशन ट्रू होगी, मतलब X is the husband of X. ऐसा हो सकता है कोई खुद का हस्बैंड हो जाएगा, नहीं हो पाएगा, राइट। तो X is not the husband of itself. ऐसा थोड़ी होगा कि मैं यहाँ पे एक्स को एक्स लेके आना ना, मुझे मुझे ए कोमा ए लेके आना फॉर ऑल के लिए, for all A belongs to A, मतलब जितने भी ह्यूमन बींग्स हैं सबके लिए एक्स कोमा एक्स इसके अंदर आना चाहिए, मतलब हर एक आदमी खुद का हस्बैंड होगा, नॉट पॉसिबल ना, तो ये रिफ्लेक्सिव नहीं हो पाएगी। So R is not reflexive relation. बहुत सिंपल है, अब एक एक्सरसाइज मैं तुम्हें देता हूँ, अपनी तरफ से खुद से बना के देखो, तुम कुछ भी सेट बना सकते हो अपनी तरफ से, दिमाग को थोड़ा जोर डालो, एक एग्जांपल बनाओ। सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, एक कैपिटल ए सेट बनाना पड़ेगा, एक रिलेशन बनानी पड़ेगी, ठीक है। एक सेट बनाओ वो जो रिलेशन रिफ्लेक्सिव होगी, और एक बनाओ जो रिफ्लेक्सिव नहीं होगी। ट्रस्ट मी, चैप्टर बहुत छोटा है, कंसेप्ट्स बहुत ज़्यादा हैं, और समझने का सबसे अच्छा तरीका है खुद से ट्राई करना, ठीक है। तो एक एक एग्जाम्पल बनाओ, एक रिफ्लेक्सिव होना और एक रिफ्लेक्सिव नहीं होने का। ए सेट लेना पड़ेगा पहले, फिर आर डिफाइन करना पड़ेगा, खुद समझ जाओगे कि हो क्या रहा है यहाँ पे, ठीक है। चलो इसे नोट डाउन करो, फिर हम नेक्स्ट टाइप करते हैं। तो चलो आगे चलते हैं और नेक्स्ट टाइप करते हैं कि हमारी फोर्थ टाइप जो है वो कौन सी रिलेशन है। तो फोर्थ टाइप जो है वो है सिमेट्रिक रिलेशन, ठीक है। फोर्थ टाइप कौन सी है हमारी, सिमेट्रिक। सिमेट्रिक का बहुत सिंपल सा मतलब है, ठीक है। देखो क्या कहता है वो, कहता है relation R in a set A is said to be symmetric, is said to be symmetric if, symmetric कब कहेंगे उसे, if A comma B R में आ जाए। मैं कब बोलूंगा सिमेट्रिक है, अगर A comma B R में आ जाए, मतलब अगर आएगा तब की बात कर रहा है, मैंने इफ लगाया, ठीक है, अगर आया तो। अगर A comma B आ गया, जैसे वन कोमा टू आ गया, थ्री कोमा फाइव आ गया, ऐसे, ठीक है, तो इसका मतलब ये होगा कि इसको ना इंटर इंटरचेंज कर दो पोजीशंस को, बी कोमा ए बनेगा, ये भी आना चाहिए उसके अंदर तब, और ये ट्रू होगा हर एक के लिए, for all A comma B कहाँ से आते हैं, कैपिटल ए से, ठीक है। तो मतलब ये तब ट्रू होगा जब ये कंडीशन मेरी ट्रू होगी बेसिकली। तो बहुत सिंपल है कि यार जैसे देखो let us suppose इसमें वन कॉमा टू आ गया तो भाई टू कॉमा वन पक्का आएगा, ठीक है। लेकिन अगर वन कॉमा टू नहीं आया तब कोई हमें कोई डर नहीं है, इफ लगाया मैंने, अगर आया तो उसकी अगर पोजीशन को इंटरचेंज करूंगा तो वो भी आना चाहिए फॉर ऑल के लिए। फॉर ऑल मतलब जितने भी पेयर्स उसमें आ रहे हैं उसके लिए, ठीक है। जैसे सपोज करो उसके अंदर एक पेयर आ गया फाइव कॉमा नाइन, तो उसका पोजीशंस को इंटरचेंज करने के बाद क्या बनेगा, नाइन कॉमा फाइव, वो भी आना चाहिए फिर तो, ठीक है। चलो तो एग्जाम्पल, पहला एग्जाम्पल देखो, let T is the set of all triangles. मैंने टी ले लिया सेट ऑफ ऑल ट्रायंगल्स का, ठीक है, और एक रिलेशन डिफाइन कर रहा हूं मैं, देखना कैसे, T one comma T two, पहली दूसरी ट्रायंगल जो भी तुम बोलना चाहो, ठीक है, T one is congruent to T two, congruent to T two, और टी वन टी टू कहाँ से आते हैं मेरे, सेट ए से, वो सेट ए का नाम इस बार क्या है, टी है, तो बिलोंग्स टू कैपिटल टी, ठीक है। अब देखो ये रिलेशन हो गई मेरी, ठीक है। अच्छा इसको रिफ्लेक्सिव चेक कर सकते हैं, रिफ्लेक्सिव हमने अभी पढ़ा है ना, ऐसे थोड़ी बोलेगा कि वो सिर्फ तुम रिफ्लेक्सिव, अगर तुम्हें समझना है तो जरूर थोड़ी सिमेट्रिक चेक करो, रिफ्लेक्सिव भी तो चेक कर सकते हो ना, प्रैक्टिस ही होगी। रिफ्लेक्सिव तो होगा ही होगा, क्यों होगा, रिफ्लेक्सिव में ये और ये सेम होना चाहिए फॉर ऑल के लिए, फॉर ऑल मतलब जितने भी यहाँ है जो यहाँ से आ सकते हैं, ऑल पॉसिबल। तो T one comma T one लगा लो भाई, T one comma T one कब होगा यहाँ पे, जब T one is congruent to T one. Definitely हर एक ट्रायंगल खुद के कंग्रेंट तो होनी है, तो ये तो ऑल के लिए ट्रू हो गया ना, तो मतलब ये रिफ्लेक्सिव तो पक्का है। सिमेट्रिक की बात करते हैं। Now let us सी, हमने क्या बोला है कि अगर हुआ, अगर टी वन कंग्रेंट है टी टू के, तो टी टू भी तो कंग्रेंट होगी ना टी वन के। ये लिखना नहीं है, सिर्फ समझाने के लिए बोल रहा हूँ। इफ अगर ये इसमें आया बिलोंग्स टू आर, इसका मतलब क्या होगा कि भाई जो आगे लिखा गया है वो कंग्रेंट है पीछे वाले के साथ, राइट। अगर टी वन कंग्रेंट है टी टू के, तो टी टू भी तो कंग्रेंट होगा टी वन के, तो टी टू भी तो कंग्रेंट होगा ना टी वन के, तो ये भी तो आ गया इसमें, सही नहीं है। तो अगर T one comma T two आया था तो T two comma T one भी तो आ गया, ऑल के लिए ट्रू होगा ना, for all T one comma T two, symmetric हो गई मेरी, ठीक है। बहुत ये सिंपल सा काम चेक करना था, बहुत ईजी है, फोर मार्क्स फ्री के मिलेंगे अगर ये वाला क्वेश्चन आएगा तो ऐसे, ठीक है। So R is symmetric, reflexive तो है, हमने चेक कर लिया, ठीक है। चलो एक एग्जांपल और करते हैं। Let A the set of all human beings, A ले लिया मैंने set of all human beings, ठीक है। एक रिलेशन डिफाइन कर रहा हूँ मैं, आर वन एक are to कर दूंगा, ठीक है। चलो तो मैंने ऐसे डिफाइन कर रहा हूँ, देखो मैं X comma Y such that X is the brother of Y. X जो है वो ब्रदर है वाई का, और एक्स वाई कहाँ से आएंगे मेरे, ए से, राइट। ब्रदर की बात हो रही है मतलब वो रियल ब्रदर्स वगैरह, ठीक है। तो एक्स ब्रदर है वाई का, ठीक है। चलो तो अगर एक्स जो है वो ब्रदर है वाई का, इसमें आ गया, मतलब if X one comma X comma Y belongs to R one, इसमें आ गया तो एक्स क्या होगा, ब्रदर होगा वाई का। तो क्या ये जरूरी है कि वाई भी ब्रदर होगा एक्स का? नहीं, नहीं हो सकता, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। Now let us see, suppose करो मेरी एक सिस्टर है, ठीक है, वो यहाँ है, इमेजिनरी है, तो मैं उसका भाई हूँ, हो गया ट्रू, मैं एक्स वो वाई ट्रू हो गया, एक्स कोमा वाई इसमें आ गया, ठीक है। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, पोजीशंस को इंटरचेंज करना पड़ेगा ना। अब वो एक्स है, मैं वाई हूँ, मैं उसका भाई था तो अब वो मेरा भाई है नहीं, वो मेरी सिस्टर है। तो यहाँ पे सिस्टर होता तो दूसरे वे में ट्रू होता, बट यहाँ पर तो एक ही चीज़ है ना, फिक्स्ड है, ब्रदर है, तो इसका मतलब ये होगा कि अगर मैं उसका भाई हूँ तो जरूरी नहीं है वो भी मेरा भाई, वो सिस्टर हो सकती है। अगर यहाँ पे सिस्टर की बात होती कि वो मेरी सिस्टर, तो जरूरी नहीं मैं उसका सिस्टर होऊंगा, ठीक है। तो ये सिमेट्रिक नहीं होगी। So R one is not symmetric, ठीक है। चलो एक रिलेशन और डिफाइन करते हैं, थोड़ा और अच्छे से समझ में आएगा। X comma Y such that X is seven centimetre taller than Y. X Y कहाँ से आएंगे मेरे, ए से। चलो एक्स जो है वो सेवन सेंटीमीटर टॉलर है वाई से, तो अगर एक्स कोमा वाई इसमें आ गया, इसका मतलब क्या होगा कि जो आगे वाला है वो पीछे वाले से सेवन सेंटीमीटर बड़ा होगा। तो अगर इसमें एक्स कोमा वाई आ गया are to में, तो ये जो है सेवन सेंटीमीटर टॉलर है वाई से।
तो ये ट्रू होगा फिर? Does is it true? तो क्या ये ट्रू होगा? एक बार वीडियो को पॉज करके सोच के देखो। अगर ये ट्रू है मतलब x is seven centimetre taller than y, तो क्या ये ट्रू होगा? मतलब y भी सेवन सेंटीमीटर टॉलर होगा x से, नॉट पॉसिबल ना, क्योंकि ये ऑलरेडी इससे सेवन सेंटीमीटर टॉलर है, तो वो छोटा है हाइट में, ये बड़ा है, ये छोटा है हाइट में, तो ये, ये पोजीशन थोड़ी लिख सकता हूँ मैं इनकी, तो ये भी सिमेट्रिक नहीं हो सकती। ठीक है, so R two is not symmetric. ठीक है, चलो इसे नोट डाउन करो और खुद से फिर से एक एग्जांपल बनाओ। जरूरी नहीं है तुम्हें ह्यूमन बींग्स के ऊपर बनाना है, ट्रायंगल्स के ऊपर, जो भी तुम्हें ठीक लगे। एंड don't cheat, Google मत करना, बुक से मत देखना, खुद से सोचो, सबसे अच्छा तरीका है। ट्रस्ट मी, चैप्टर जो है बहुत ईजी है, कंसेप्ट थोड़े हैं, बच्चों को डिफिकल्ट यही सोच के लगता है क्योंकि वो क्रैम करते हैं। क्रैमिंग मत करना यहाँ पे, चैप्टर में कंसेप्ट बहुत बहुत अच्छे हैं। ठीक है, तो एक एग्जाम्पल खुद से बनाओ, एक वो जो सिमेट्रिक होगी, एक वो जो सिमेट्रिक नहीं होगी, फिर हम आगे चलते हैं। ठीक है, चलो तो चलो आज के लेक्चर की लास्ट रिलेशन करते हैं। फिफ्थ रिलेशन है हमारी ट्रांजिटिव रिलेशन। ठीक है, this is called transitive relation. Basically पता क्या है, तुम ये सब ना पहले इलेवंथ में पढ़ चुके हो ये चीज़ें, reflexive, symmetric and transitive, but तुम्हें ना वहाँ पे कोई हेडिंग नहीं देखी थी बुक में, वहाँ पे कोई हेडिंग लिखी भी नहीं थी। एक एग्जाम्पल था सॉल्ड मिसलेनियस से पहले और एक एग्जाम्पल था मिसलेनियस के अंदर। ठीक है, बड़ा अजीब सा एग्जाम्पल था, लास्ट के एग्जाम्पल थे, लेफ्ट साइड में पेज था, उस पर नीचे दो एग्जाम्पल्स थे। ठीक है, तो ये सब पहले हो चुका है बेसिकली, बस तुम्हें वहाँ पे हेडिंग नहीं बताई गई कि इसका मतलब ये होता है। तो ट्रांजिटिव रिलेशन क्या होता है, कहता है कि रिलेशन आर है, a relation R in a set A is said to be transitive if for A comma B belongs to R and B comma C belongs to R. देखो A comma B आना चाहिए और ये B यहाँ आ गया ना, यही B यहाँ आना चाहिए, यहाँ कुछ और नहीं हो सकता, फिर जो यहाँ पे होगा वही आना चाहिए और यहाँ पर कोई और हो सकता है फिर। ठीक है, तो अगर ए बी और बी सी इसमें आ जाए, ए बी और बी सी आ जाए, तो this implies इस बी बी को हटा दो, क्या बचेगा, ए सी बचेगा ना, तो ए सी भी आना चाहिए उसके अंदर। लेकिन ये कब ट्रू होगा, जब ए बी और बी सी मिलेगा तब। ठीक है, क्योंकि मैंने इफ लगाया है। तो वो कहता है कि कोई भी रिलेशन एक सेट पे मैं बनाऊंगा जब, तो वो ट्रांजिटिव होगी अगर ए बी और बी सी आर में आ जाए, तो उस जो कॉमन वाला है ना उसको हटा दो, कॉमन के बिना बात नहीं बनेगी। जैसे हम कुछ भी करें तो कॉमन के बिना बात नहीं बनती है, तो उसको हटा के जो बचेगा ए सी बचेगा ना, वो जरूर आना चाहिए, सिर्फ तभी हम कहेंगे वो ट्रांजिटिव है। अगर ऐसे पेयर ना मिल सके तो वो ट्रिवियली ट्रांजिटिव होगा ही होगा। ठीक है, चलो तो एग्जाम्पल, जैसे एग्जाम्पल करा रहा हूं मैं, first example, let T the set of all triangles.
और एक मैंने आर डिफाइन किया, x comma y such that x is congruent to y. हमने अभी किया था ये वाला question, right, x is congruent to y. हमने देखा था ये रिफ्लेक्सिव भी है, सिमेट्रिक भी है। चलो ट्रांजिटिव चेक करते हैं, ठीक है। चलो यहाँ पे मैंने एक्स कोमा वाई लिया, वहाँ पे T one comma T two लिया था, सेम थिंग है। तो लेट से एक्स कोमा वाई इसमें आ गया और वाई कोमा जेड भी आ गया, ठीक है। सेम सेम लेना है, ये कॉमन होना चाहिए। तो अगर एक्स कोमा वाई भी आ गया और वाई कोमा जेड भी आ गया, हमें क्या चेक करना है कि भाई जो हटा के कॉमन वाला हटा के बचेगा वो, मतलब हमें ये चेक करना है कि एक्स कोमा जेड भी उसमें आएगा या नहीं आएगा। अच्छा, अगर एक्स कोमा why are में आ गया, इसका मतलब क्या होगा, एक्स जो है वो कंग्रेंट है वाई के, वाई कोमा जेड आ गया तो Y is congruent to Z, X congruent है वाई के, वाई कंग्रेंट है जेड के, तो एक्स तो डेफिनेटली कंग्रेंट होगा ना जेड के। This is true फिर, है ना। मतलब अगर एक्स कंग्रेंट है वाई के और वाई कंग्रेंट है जेड के, तो एक्स तो फिर जेड के कंग्रेंट हो ही गया ना, फिर तो डायरेक्टली कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। तो मतलब ये जो रिलेशन है ये कैसी है, ट्रांजिटिव है, ठीक है। तो सो आर इज ट्रांजिटिव, ठीक है। तो आर कैसी हो गई मेरी, ट्रांजिटिव रिलेशन होगी। तो बेसिकली हमें यही चेक करना होगा कि अगर उसमें ए कोमा बी आ जाए, बी कोमा सी आ जाए, तो ए कोमा सी भी आएगा, एक्स कोमा वाई आ जाए, वाई कोमा जेड आ जाए, तो एक्स कोमा जेड भी आएगा, T one comma T two आ जाए, T two comma T three आ जाए, तो T one comma T three भी आएगा मेरा। यही सब चेक करना होता है यहाँ पे, ठीक है। चलो इसे एग्जाम्पल और देखो, let L the set of all lines, जितनी भी लाइंस होती है मैंने सारी ले ली, और मैं एक रिलेशन डिफाइन कर रहा हूँ आर, कैसे, L one comma L two such that L one is parallel to L two, ठीक है, L one is parallel to L two, जो आगे वाला है वो पीछे वाले के पैरेलल होगा, ठीक है, यही कह रहा है वो। मुझे चेक करना है। अच्छा रिफ्लेक्सिव सिमेट्रिक चेक करें, रिफ्लेक्सिव मतलब एल वन है तो यहाँ पे भी एल वन होना चाहिए, या यहाँ पे एल टू है तो यहाँ पे भी एल टू, मतलब सेम सेम होना चाहिए। सेम सेम मतलब every element is related to itself. भाई कब रिलेट होगा, जब पैरेलल वाली कंडीशन ट्रू होगी। कोई भी लाइन खुद के पैरेलल तो होती ही है, ऑल के लिए ट्रू होगा ना, फॉर ऑल लाइन्स रिफ्लेक्सिव है। अगर एल वन एल टू के पैरेलल है, हमें दे रखा है, तो एल टू एल वन के पैरेलल होगी, डेफिनेटली होगी फॉर ऑल के लिए, तो सिमेट्रिक भी है। ट्रांजिटिव चेक करते हैं इसको, ठीक है। चलो अच्छा देखो, let us suppose मैंने दो लाइंस ले ली जो पैरेलल होंगी, ठीक है, जो दो लाइंस ले ली मैंने पैरेलल होंगी, एल वन पैरेलल है एल टू के, सही है, एल टू पैरेलल है एल थ्री के, ये भी सही है। तो क्या एल वन और एल थ्री पैरेलल होंगे? डेफिनेटली होंगे। भाई ये एल वन है, ये एल टू है, एल वन पैरेलल है एल टू के, एल टू पैरेलल है एल थ्री के, तो एल वन और एल थ्री तो पैरेलल होंगे ही ना डेफिनेटली। तो दिस इज ट्रांजिटिव। सो इसको आर वन नाम देते हैं, दो रिलेशन करते हैं, चलो आर वन इज ट्रांजिटिव, एक रिलेशन और बनाते हैं इसके ऊपर, इसमें देखते हैं किसका दिमाग चलता है। एल वन एल टू ले लिया मैंने फिर से। L one is perpendicular to L two और एल वन एल टू मेरे कहाँ से आएंगे फिर से, एल से। मुझे इसके बारे में बताना है कि क्या ये रिलेशन जो है मेरी, ये रिलेशन ट्रांजिटिव होगी या नहीं होगी। ठीक है, चलो फिर बता देते हैं। अच्छा, ये इसमें आ गया L one comma L two इसमें आ गया, इसका मतलब क्या होगा कि एल वन जो है वो परपेंडिकुलर है एल टू के, सही है। दूसरा पेयर क्या लेते हैं हम, L two comma L three, मतलब L two is perpendicular to L three. मुझे ये चेक करना है क्या एल वन और एल थ्री परपेंडिकुलर होंगे, ये तो चेक करते हैं हम। अगर ए बी आ जाए, बी सी आ जाए, ए बी आने का मतलब क्या है इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कि A is perpendicular to B, B C आने का मतलब क्या है, B is perpendicular to C. तो क्या ए परपेंडिकुलर होगा सी के? एक बार वीडियो को पोस्ट करके खुद सोच के देखो, फिर मैं बताता हूँ। हो गया, चलो देखना एक बारी। ये एल वन है, ये एल टू है, L one is perpendicular to L two, very well fine. ये एल टू है और ये एल थ्री है, L two is perpendicular L three, fine. क्या एल वन एल थ्री के परपेंडिकुलर है? नहीं है। एल वन जो है एल थ्री के पैरेलल है। तो अगर एल वन एल टू इसमें आ जाए, एल टू एल थ्री भी आ जाए, तो एल वन एल थ्री नहीं आएगा। So as for L one comma L two belongs to R two and L two comma L three belongs to R two implies L one comma L three does not belongs to R two, so R two is not transitive. तो ये ट्रांजिटिव होगा ही नहीं। ठीक है, तो ये चीज़ें हमें चेक करनी है और ये प्रैक्टिस से बड़ा अच्छा समझ में आएगा कि ये करते कैसे हम। ठीक है, चलो एक एग्जांपल और कराता हूँ, ये तुम्हें थोड़ा सा और एग्जांपल लगेगा कि ये कैसे हो गया। अभी मैंने तुम्हें एक चीज़ बताई थी यहाँ पे कि अगर ऐसा हुआ तो वो चेक करेंगे, पर अगर ऐसा हुआ ही नहीं तो मैंने क्या बोला था, वो जो भी रिलेशन होगी जिसमें ऐसा ही ना हो पाया तो वो क्या होगी, ट्रिवियली ट्रांजिटिव होगी ही होगी, क्योंकि उसमें ऐसा हो ही नहीं पा रहा, यही चेक नहीं हो पा रहा तो ये कहाँ से चेक करूंगा मैं। ठीक है, तो जैसे ए ले लिया मैंने फिर से the set of all human beings, ठीक है, और एक रिलेशन बनाई मैंने x comma y such that x is the wife of y. ठीक है, मैंने एक रिलेशन बनाई x is the wife of y, तो बेसिकली मुझे क्या चेक करना है, ट्रांजिटिव। ठीक है, रिफ्लेक्सिव तो डेफिनेटली नहीं होगी, रिफ्लेक्सिव के लिए एक्स कोमा एक्स होना चाहिए, मतलब x is the wife of x possible नहीं है। एक्स कोमा वाई अगर उसमें आ गया x is the wife of y, तो क्या वाई भी वाइफ होगा एक्स का? नो ट्रू, तो सिमेट्रिक भी नहीं है। ट्रांजिटिव चेक करते हैं। ट्रांजिटिव के लिए ये चेक करना पड़ेगा कि अगर एक्स कोमा वाई आर में आ जाए एंड वाई कोमा जेड भी आर में आ जाए, पर क्या ये आ पाएंगे?
एक बात सोच के देखो, X is the wife of Y, ठीक है, यहाँ पे क्या कह रहा है वो, Y is the wife of Z, not possible. अगर एक्स वाइफ है वाई की तो वाई इज द हस्बैंड, वो हस्बैंड वाइफ कैसे बन के जाएगा यहाँ पे, नहीं बनेगा ना। एक बार समझो बात को, यहाँ कह रहा है वो X is the wife of Y, तो एक्स जो है वो वाइफ है वाई की, तो ये हस्बैंड है, मतलब वाई कौन है, हस्बैंड है। अगर ये भी आ रहा है A comma B and B comma C, दोनों आने चाहिए अगर, तो अगर ये भी आ गया इसका मतलब क्या है कि वाई जो है वो जेड की वाइफ है, बट वाई तो यहाँ हस्बैंड था, वो यहाँ वाइफ कैसे बनेगा, तो ये पेयर तो इसमें नहीं आ पाएगा। तो अगर मैं ऐसा कोई भी पहला पेयर ले लूँगा तो दूसरा पेयर उसके अंदर कभी भी नहीं आएगा, है ना। तो इसका मतलब क्या होगा, ये रिलेशन ट्रांजिटिव नहीं हो सकती, सॉरी ट्रांजिटिव होगी, क्योंकि हमारा वो पेयर ही हम चेक नहीं कर पा रहे हैं जिसके लिए ट्रू होना चाहिए था। तो ये रिलेशन जो है ये पक्का ट्रांजिटिव होगी, ट्रिवियली ट्रांजिटिव होगी, क्योंकि हम ऐसे पेयर ही नहीं ढूंढ पा रहे, तो डेफिनेटली ट्रिवियली ट्रांजिटिव होगी। सो आर इज ट्रांजिटिव, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखो, अगर किसी में ऐसे पेयर ना ही बन पाए तो इसका मतलब होगा वो ट्रिवियली ट्रांजिटिव होगी ही होगी, क्योंकि हमारी कंडीशन if से स्टार्ट हुई थी कि अगर ऐसा हुआ तो तब, लेकिन ऐसा ही नहीं हो रहा, तो मतलब ट्रिवियली ट्रांजिटिव होगी ही होगी, ठीक है। चलो इसे नोट डाउन करो, फिर हम कुछ क्वेश्चंस करते हैं इसके ऊपर। तो चलो एक क्वेश्चन देखो, हमें करना क्या है, दो क्वेश्चंस लिख रहे हैं मैंने, एनसीईआरटी क्वेश्चंस है, एक है 1.1 का थर्ड क्वेश्चन है, एक सिक्स क्वेश्चन, ठीक है। कह रहा है रिलेशन हमें दे रखी है इस सेट के ऊपर, तो ये सेट कौन सा होगा, ए, ये रिलेशन है। कह रहा है चेक करो क्या ये रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक या ट्रांजिटिव है इनमें से, या एक है या तीनों ही होंगी, ठीक है। चलो तो स्टार्ट करते हैं इसको। सबसे पहले मैं रिफ्लेक्सिव चेक करता हूँ इसको, ठीक है। अच्छा एक बार रिलेशन को देखो करने के ना दो तरीके हैं, एक तो मैं इसको यहीं चेक कर लूँ जनरल फॉर्म लेके, ए कोमा बी लेके, बी कोमा ए लेके, ए कोमा सी लेके, ऐसे। या एक तरीका क्या होता है, जो ये रिलेशन गिवन है ना इसको लिख लो, जो प्रॉपर ये बनेगी वो सबसे बेस्ट तरीका होता है। क्या बनेगी मतलब, जैसे ये रिलेशन है ना, वो लिखा था ना हमने एक रिलेशन को पूरा लिख दिया था एलिमेंट्स की फॉर्म में ऐसे, तो ए कोमा बी यहाँ आ गए, तो क्या कह रहा है, जो बी होगा वो ए में वन ऐड करके आएगा, और ए और बी कहाँ से आते हैं हमेशा, उस सेट के अंदर से। तो जो रिलेशन को अगर मैं बनाने लगूँ, अगर ए की वैल्यू वन हुई तो ए वन में वन ऐड करूँगा तो टू बनेगा, तो बी की वैल्यू टू होगी। अगर ए की टू हुई तो ये थ्री होगी, ये थ्री हुई तो बी फोर होगा, ए फोर हुआ तो बी फाइव होगा, क्योंकि वहाँ मैं वहाँ से उठा रहा हूँ, मैं ए को उठाता जा रहा हूँ, बी यहाँ से निकलता जा रहा है, तो ये बनता जाएगा, ठीक है। अब देखो मैंने लिया फाइव ए को तो बी सिक्स होगा, ए की वैल्यू सिक्स भी हो सकती है, तो बी क्या आएगा मेरा सेवन आएगा यहाँ से, ठीक है। ए को मैंने सिक्स पुट किया तो बी सेवन आएगा, बट यहाँ पे एक झोल है, झोल क्या है, हमें ये पता है कि ए और बी दोनों जो होते हैं ना उस सेट से आते हैं। यहाँ पे बी की वैल्यू सेवन है, सेवन उस सेट में नहीं है, तो ये पेयर तो नहीं आएगा। फिर हमने ऐसे एग्जाम्पल देखा था अभी, तो ये पेयर तो इसमें नहीं आएगा, तो मतलब कहाँ तक बनेगी ये, बस यहाँ तक बनेगी। इसको चेक करना सबसे आसान काम है। देखो कैसे, सबसे पहले रिफ्लेक्सिव में क्या होता है, अगर ये है मेरा सेट तो वन कोमा वन आना चाहिए, two comma two, three comma three, four comma four, five comma five, six comma six, अगर ये सारे आ गए तो रिफ्लेक्सिव होगी। वन कोमा वन ही नहीं है इसमें, तो टू कोमा टू भी नहीं है, थ्री कोमा थ्री भी नहीं है, तो रिफ्लेक्सिव तो नहीं है, आर इज नॉट रिफ्लेक्सिव.
ठीक है, क्योंकि रिफ्लेक्सिव के लिए तो भाई ये सारे इकट्ठे एक साथ खुद के साथ जुड़े हुए होने चाहिए, रिलेटेड होने चाहिए। वन कॉमा वन आना चाहिए, टू कॉमा टू, ऐसे ही सिक्स कॉमा सिक्स आना चाहिए। नहीं आ रहा इसमें, रिफ्लेक्सिव नहीं होगी। सिमेट्रिक की बात करते हैं। सिमेट्रिक में कहता है कि अगर ए कॉमा बी आ गया तो बी कॉमा ए भी आना चाहिए, मतलब अगर वन कॉमा टू आ गया तो टू कॉमा वन भी आना चाहिए। टू कॉमा वन कहीं है ही नहीं, नहीं है ना, तो R is not reflexive, not symmetric. ठीक है, चलो ट्रांजिटिव चेक कर लेते हैं इसको। ट्रांजिटिव के लिए क्या होता है कि अगर ए बी आ जाए और बी सी आ जाए तो ए सी भी आना चाहिए, मतलब कॉमन कॉमन लेना पड़ेगा, दो पेयर ले उठाने पड़ेंगे मुझे और उन दोनों में किसी का सेकंड और किसी का फर्स्ट सेम होना चाहिए। तो मैंने ये दो पेयर उठा लिए, देखो इसका सेकंड इसका फर्स्ट सेम सेम है ना, इसको भूल जाओ, ए बी और बी सी आ रहे हैं आर में, इसको भूल जाओ, बीच वाले को क्या बनेगा वन थ्री, वन थ्री कहीं है नहीं है, तो ट्रांजिटिव भी नहीं होगी, तो not transitive. ठीक है, तो जो आर है वो ना रिफ्लेक्सिव है ना सिमेट्रिक है ना वो ट्रांजिटिव है, तो वो कोई भी नहीं बनेगी तीनों में से। ठीक है, हमें बस यही चेक करना था, ना तो रिफ्लेक्सिव है ना सिमेट्रिक है ना ट्रांजिटिव है। रिफ्लेक्सिव क्यों नहीं है? क्योंकि रिफ्लेक्सिव के लिए सेम सेम इकट्ठे पेयर में आने चाहिए, one comma one two comma two है ही नहीं। सिमेट्रिक इसलिए नहीं है क्योंकि वन कॉमा टू आ गया तो टू कॉमा वन भी होना चाहिए, वो नहीं है। किसी के लिए कर लो, four comma five four all के लिए बोलते हैं ना हम तो, फोर कॉमा फाइव आ गया तो फाइव कॉमा फोर भी नहीं है, एक के लिए फेल हो गया तो फिर तो फेल ही हो गया, तो सिमेट्रिक भी नहीं है। ऐसे ट्रांजिटिव भी नहीं हुई, टू कॉमा थ्री या थ्री कॉमा फोर ले लो, सेम सेम है ना, तो इसको भूल जाओ, टू कॉमा फोर बनना चाहिए, है टू कॉमा फोर नहीं है तो ट्रांजिटिव भी नहीं है। ठीक है, चलो एक क्वेश्चन अब ये देखो, ये क्वेश्चन भी अच्छा है, कह रहे शो करो, ये जो क्वेश्चन है मैं समझाने के पर्सपेक्टिव से करवा रहा हूँ ये वाले क्वेश्चन, ताकि तुम्हें एक थोड़ा अच्छे से एक व्यू दिख जाए कि हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे। शो करना हम एक रिलेशन है सेट वन टू थ्री पे गिवन बाय this, ये रिलेशन है, इस बार उसने डायरेक्ट इस फॉर्म में दे दी। ठीक है, चलो मैंने बताया था पहले कि दो फॉर्म में रिलेशन दे सकता है, या तो डायरेक्ट ऐसे या फिर ऐसे। तो ये रिलेशन दे रखे, कह रहे हैं ये सिमेट्रिक होगी ना रिफ्लेक्सिव है ना ट्रांजिटिव है, हमें प्रूव करना है। तो पहले सिमेट्रिक ही प्रूव कर देते हैं, है ना, फिर प्रूव कर देंगे ना रिफ्लेक्सिव है ना ट्रांजिटिव है। चलो फिर तो मैं सिमेट्रिक प्रूव कर देता हूँ पहले। सिमेट्रिक के लिए हम बोलते हैं कि अगर ए कॉमा बी आ गया तो बी कॉमा ए भी आना चाहिए। इसमें दो ही एलिमेंट है, तुम कोई एक उठा लो पहले। वन कॉमा टू आ गया ना उसमें, इसका उल्टा क्या बनेगा, टू कॉमा वन आ रहा है ना, तो two comma one belongs to R. और इसके अलावा कोई एलिमेंट है ही नहीं इसमें, होते तो उन सब के लिए चेक करता मैं, क्यों, क्योंकि हमने डेफिनेशन में फॉर ऑल लिखा है। ठीक है, जैसे सपोज करो, समझाने के लिए लिख रहा हूँ सिर्फ, अगर वन कॉमा टू है और टू कॉमा वन है और एक लेटेस्ट सपोज एक लिख दिया मैंने फोर कॉमा फाइव, ठीक है, अब सिमेट्रिक नहीं है, क्यों नहीं है, क्योंकि वन कॉमा टू आ रहा है तो टू कॉमा वन उसका उल्टा आ गया, बट फोर कॉमा फाइव आ रहा है, इसका उल्टा फाइव कॉमा फोर होता है, वो नहीं आ रहा, तो अब ये सिमेट्रिक नहीं होगी। ठीक है, तो ये चीज़ भी समझने वाली है कि अगर कोई रिलेशन रिफ्लेक्सिव सिमेट्रिक ट्रांजिटिव नहीं है तो ऐसा भी पॉसिबल हम कुछ एलिमेंट्स ऐड करके उसे बना दें, ये भी हो सकता है, लेकिन हमें क्वेश्चन में इतना बोला गया हम उतना ही करेंगे। सिमेट्रिक होगी, सो आर is symmetric.
चलो अब प्रूव करते हैं रिफ्लेक्सिव नहीं होगी, ठीक है। रिफ्लेक्सिव होने के लिए इस सेट पे डिफाइन किया ना, तो one comma one, two comma two, three comma three सारे होने चाहिए, एक भी नहीं है इसमें तो नहीं है ना। तो as one comma one does not belongs to R, so R is not reflexive, ठीक है। तो R is not reflexive. Transitive check कर लेते हैं अब। ट्रांजिटिव के लिए क्या होता है, ए कॉमा बी और बी कॉमा सी, तो ऐसे पेयर उठाने पड़ेंगे, इसका सेकंड इसका फर्स्ट सेम हो, है सेम, इनको भूल जाओ। ए कॉमा सी क्या बनेगा, one comma one, one comma one तो इसमें है ही नहीं। Now as one comma two belongs to R and two comma one belongs to R implies one comma one does not belongs to R, मतलब इन दोनों कॉमन वाले को भूल जाओ, क्या बचेगा वन कॉमा वन, वो नहीं है उसमें, so R is not transitive, ठीक है। चल, so R is not transitive, ये ट्रांजिटिव नहीं हुई, ये रिफ्लेक्सिव नहीं हुई, बट सिमेट्रिक है, ठीक है। इन नोट डाउन करो, फिर हम लास्ट क्वेश्चन करते हैं आज के लेक्चर का, ठीक है। चलो तो एक बार क्वेश्चन देखना, क्वेश्चन में कह रहा है एक रिलेशन डिफाइन किया वन टू थ्री फोर पे, ये डिफाइन कर दी उसने ऐसे, कह रहा है इनमें से कौन सा ऑप्शन ट्रू होगा, ठीक है। बेसिकली मुझे भी यही चेक करना है कि रिफ्लेक्सिव है, सिमेट्रिक है या ट्रांजिटिव है या कौन सा नहीं है, ठीक है। चलो देख लेते हैं। रिफ्लेक्सिव के लिए सबसे पहला काम क्या होता है कि अगर ये सेट है तो one comma one, two comma two, three comma three, four comma four आना ही चाहिए, उसके अलावा चाहे जो मर्जी आए, ये होना चाहिए रिफ्लेक्सिव के लिए। वन कॉमा वन है, टू कॉमा टू है, थ्री कॉमा थ्री है, फोर कॉमा फोर है, तो रिफ्लेक्सिव तो पक्का है, ठीक है। सिमेट्रिक चेक कर लेते हैं। सिमेट्रिक में अगर ए कॉमा बी आ गया तो बी कॉमा ए भी आना चाहिए, तो पहले से स्टार्ट करते हैं। वन कॉमा टू है तो कहीं टू कॉमा वन है नहीं, अगर वन कॉमा टू आ गया तो इसका उल्टा भी तो आना चाहिए, टू कॉमा वन नहीं है तो सिमेट्रिक नहीं होगा, ठीक है। ट्रांजिटिव चेक कर लेते हैं इसको, ठीक है। तो ट्रांजिटिव के लिए अगर वन कॉमा टू है, टू कॉमा टू है, चलेगा, ये सेम होने चाहिए, वन कॉमा टू है और टू कॉमा टू है, इसको भूल जाओ, क्या बचेगा one comma two, one comma two ये रहा, चल जाएगा, फिट है। उसके बाद अगर वन कॉमा टू है तो आगे चेक करो किसका पहले वाला टू है, किसी का नहीं है, ठीक है, तो इसके साथ हो गया। टू कॉमा टू है, इसके साथ हो चुका है और कहीं होगा नहीं। अगर ये वन कॉमा वन है, इसके साथ करूंगा वन कॉमा वन और ये वन कॉमा टू, तो अगर मैंने वो लिया वन कॉमा वन और उसका लिया मैंने वन कॉमा टू, इसको भूल जाओ, वन कॉमा टू बचेगा, वन कॉमा टू ऑलरेडी उसमें है, ठीक है। मतलब मुझे ये प्रोसेस सबके लिए करना पड़ेगा, ये मस्ट हमने फॉर ऑल के लिए पढ़ा था, ठीक है। चलो देख लेते हैं। उसके अलावा फिर अगर मैं आगे चलूँ तो वन कॉमा थ्री है, थ्री कॉमा थ्री है, कॉमन है तो वन कॉमा थ्री बचेगा, वेल एंड फाइन। अगर मैं वन कॉमा थ्री को इसके साथ लूँ तो वन कॉमा थ्री और थ्री कॉमा टू है, थ्री थ्री गया मेरा, वन कॉमा टू बचेगा, वन कॉमा टू ये रहा, वो भी है, ये हो गया। थ्री कॉमा थ्री है, थ्री कॉमा टू है, इनको भूल जाऊंगा तो थ्री कॉमा टू बनेगा, वो ये है। उसके अलावा तो थ्री नहीं है किसी के आगे। और अगर थ्री कॉमा टू लूँ तो थ्री कॉमा टू इसके साथ चल सकता है, थ्री कॉमा टू और वो क्या है? टू कोमा टू ये सेम सेम हो गया। Three comma two three comma two वही है? हाँ ये रहा है। मतलब हर एक के लिए ये ट्रू हो रहा है। अगर ए बी आ रहा है बी सी आ रहा है तो ए सी भी पक्का आ रहा है। तो रिफ्लेक्सिव था सिमेट्रिक नहीं है और ट्रांजिटिव है। चलो चेक कर लेते हैं। R is reflexive symmetric symmetric तो नहीं है। R is reflexive and transitive but not symmetric ये हो सकता है। आर इज़ उसके बाद तो देखो, एक ही ट्रू होगा, तुम्हारी चॉइस है, ये तो पक्का नहीं होगा। ठीक है, या तो तुम डायरेक्ट आंसर लिख दो बी या क्रॉस चेक करो एक बारी आर सिमेट्रिक नहीं है, ये तो वैसे ही चला गया ठीक है, इसका आंसर क्या होगा? बी ऑप्शन होगा। तो मैं बस ऐसे ही चेक करना, थोड़ा सा ट्रांजिटिव चेक करते हैं, हमें केयरफुल रहना पड़ेगा। ठीक है, चलो तो आज का होमवर्क है exercise 1.1 question number one and question 16 ठीक है, चैप्टर को अच्छे से रिकॉल करो, फिर हम नेक्स्ट लेक्चर में कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करते हैं। ठीक है, thank you.